हलो गाइज आज की क्लास में हम क्लास 11 के फिजिक्स के फिर्स चैप्टर पर वर्क करने चल रहे हैं क्लास 11 की फिजिक्स के फिर्स चैप्टर में जो कि हम लोगों के पास है फिजिकल वर्ड इस पर हम लोगों को वर्क करना है और यह चीज जानना है कि फिजिकल वर्ड में हम किन-किन concepts को लेकर के proceed कर सकते हैं तो गाइस physical world में सबसे पहले हम ये चीज जानते हैं कि हमारी surrounding में physics का क्या application है physics की need क्या है physics की requirement क्या है और किस basis पे physics work करता है हमारी surrounding के objects पर तो यहाँ पर हम देख सकते हैं सबसे पहला part जो मिलेगा हमें वो होगा what is physics actually physics है क्या तो सबसे पहले हमें जानना है physics word में एक word आता है physics physics का मतलब होता है हमारी surrounding का environment जिसको हम लोग क्या बोलते है nature इसको हम लोग बोलते है nature तो we know it very well कि nature को ना हमने produce किया है और ना ही हम इसे खतम कर सकते है ये ever existing element of our universe है या of our word है ये पहले भी बहुत था हमारी existence के पहले भी था और हमारी existence के बाद भी होगा अब आपको पता है कि nature कोई simple part नहीं होता है nature बहुत धेर सारे elementary particles है elementary particles है और infinitely many objects के combined होने से बनता है तो simple सा task है कि physics nature की study को ही कहा जाता है nature में जो भी चीज़े प्री existing है जो पहले से exist कर रही है या जिनको हम innovate करते हैं वो सारी pre-existing चीज़े या innovative चीज़ों का proper manner में study करना और study करके उनके criteria को find करना जिसमें उनके through apply किया गया force proper manner में work करता है that is called physics तो यहाँ पर simple सा अगर एक statement हो रा जाए तो हम का सकते हैं study of nature is called physics is called physics study of nature is called physics यानि nature की study को हम physics बोल सकते हैं यानि कि जब हम study करने हैं nature की और उनके elements की तो हम उसे क्या बोलते हैं physics बोलते हैं तो यहाँ पर आपको जो part बताया जा रहा है उसमें हमें इसी के under में work करना है हमें इन चीजों को जानना है कि या किस basis पे work करेंगे और इनका procedure क्या होगा किसी चीज पे work करने का तो यहाँ पर दिखिए study of nature is called physics अब अगर हम आगे चलते हैं तो इनके कुछ criteria मिलते हैं या फिर इनको other words में अगर हम बोलना चाहें तो हम यह बोल सकते हैं कि physics is a science whose objective to study the components of matter and their mutual interaction यानि कि nature में exist करने वाले matter और उनके mutual interactions की study हम जिस branch में करते हैं science के that is called physics यानि किसी भी specific matter का जो हमारे nature में exist कर रहा है existence को चेक करना और उनके particles के बीज के mutual interaction को judge करना वो हम किसमें करते हैं physics में करते हैं आप देखिए physics के कुछ specific parts होते हैं यह parts क्या हैं हम इस पर प्रापर मैनर में work करेंगे देखिए आप देखिए हमने बताया कि किसी भी matter में जो particles होते हैं उन particles के interactions को particles के interactions को लेकर चलने वाले part को हम लोग जिसमें चेक करते हैं वही क्या होता है आपका physics होता है तो अब देखिए यहां पर आपको कुछ इसके fix terms दिये जा रहे हैं उन terms को हम जल्दी जल्दी समझ लेते हैं पर्स टम बच्चों है आपका interaction क्या है इंट्रैक्शन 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 वर्ड जो बना हुआ है वो इंट्रैक्शन से मिल करके इंट्र का मतलब होता है इन बिट्वीन, इंटर का मतलब होता है इन बिट्वीन और एक्शन का मतलब होता है वर्किंग, यानि किनी टू आपजेक्ट्स के बीच में, जो specific force वर्क कर रहा है, that is called the interaction force, चीक है, या फिर आप कह सकते हैं, कि किसी एक आपजेक्ट्स के रीजन से, उसके क्राइटेरिया मे यानि कि किसी एकषन के रीजन से, उसके क्राइटेरिया में, हर एक आपजेक्ट का एक रीजन हैं, ऐसा तो है नहीं, कि हम यहां पर बैठे हुए हैं, और किसी दूसरे इसकूल मे नहीं किसी दूसरी क्लास के बच्चे को गवर्ण कर लेंगे, हम जिस क्लास में हैं, उसी specific क बच्चे को गवर्ड कर सकते हैं तो सिंपल सा टास्क किसी particle की surrounding का एक fixed region जिसमें वो दूसरे particle को अपने force से effect कर सकता है that is known as interaction तो बच्चों ये first part रहाँ आपका interaction का अगर हम second part की बाग करते हैं तो second होता है field and force field का मतलब the criteria अभी हमने बता है interaction का मतलब क्या था उसकी field में जो force work कर देगा उसी को interaction बोलता है अब यहाँ पर field बता है field क्या है field field का मतलब यह हुआ कि वह specific reason जिसमें उसकी working ability work कर रही है या फिर interaction force work कर रहा है interacting nature work कर रहा है उसे हम लोग field बोलते हैं और force की बाद force का मतलब होता है sorry guys any type of push or pull यानि अगर किसी region में किसी तरीके का push or pull apply हो रहा है तो उसे इम लोग force बोलेंगे और एक fix region जो होगा उसे ही इम लोग क्या बोलेंगे field इसके बाद हमारे पास होता है फिजिकल लाग वाट इस मेंड वाइदा फिजिकल लाग फिजिकल लाग इसी भी जनरल फेनोमेना को explain करने के लिए हमारे पास एक fix routine लेंगविज होती है उसी को हम लोग बोलता है physical लाग यानि surrounding के object के working pattern को explain करने के लिए कुछ subsequentry words का collection होता है जो उसके working pattern को explain करता है saltist law या फिरम का सकता है उसकी physics को या उनके particles के interacting behavior के nature को explain करेगा उसी को हम बोलता है physical law physical का मतलब किसी object की physics, shape, size के working behavior को explain करने का जो procedure होता है that is called the physical law इसके बाद लोगों के पास होता है fact fact, fact, fact क्या है, fact बहुत ही important चीज होता है इसी fact के region से किसी object पे हम calculation start करते हैं या फिर कह सकते हैं, इसी fact के region से हम work करना start करते हैं और उस object की depth तक जाते हैं और इसी fact की help से हम principle rule, theory, and hypothesis hypothesis जैसी चीजों पर work करते हैं hypothesis जैसी चीजों पर हम work करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हो, भचो, principle क्या होता है किसी fact को pick किया और उस fact का मतलब तथ्य होता है एक fix statement वो क्यों हो रहा है उसके पीछे के reason को ही हम क्या बोलते हैं हम उसके पीछे के reason को ही rule बोलते हैं rule का मतलब क्या हुआ किस pattern पे कोई object work कर रहा है तो principle क्या हुआ उस rule को represent करने का एक simple manner जो होगा language जो होगी उसी को हम principle बोलते हैं और theory क्या होती है theory का मतलब होता है एक mathematical interpretation जो उस specific fact के behavior को represent कर रहा है तो फ़र से देखते हैं किसी specific work के लिए सबसे पहले आपको क्या मिलेगा rule की किस basis पे वो work कर रहा है after that उसको हम एक fixed language में collect करेंगे जिससे वो एक meaningful sentence को represent करें फिर mathematically उसे prove करेंगे और mathematically prove करने के लिए हम hypothesis को utilize करते हैं hypothesis जो होता है वो एक supporting statement होता है किसी भी principle के लिए जिसको practically prove तो नहीं किया जा सकता है practically prove तो नहीं किया जा सकता है but surely उसका representation किसी दूसरे की existence को बढ़ा देता है कहने का मतलब कुछ यह कह सकते है कि zero का खुद का क्या existence है nothing but zero अगर कहीं पर utilize कर लिया गया after the number तो वो उस number की value को ten times जादा increase कर देता है तो बड़ा simple सा टास्क है hypothesis का खुद का कुछ practical verification नहीं है but it increases the existence of any specific theory और theory तो इसको ले करके हम आगे बढ़ रहे हैं तो next part में देखिए हमें क्या रहता है इस scope of physics पे हम work करने चल रहे हैं एक चीज और थोड़ा सा देख लेता है यहां पर एक part आता है model यहां पर उपर आपने जो सारी concepts को बढ़ रखा है इनको मिला करके अगर कोई वर्किंग प्रोजेक्ट बनाया जाए वर्किंग प्रोजेक्ट जो उस रूल के basis पे वर्क कर रहा हो उस principle को फॉलो कर रहा हो उसकी थियरी से उसको explain किया जा सके और उसका जो hypothesis वो उसके लिए सपोर्टिव हो तो सिंपल सा टास्क है physics में model का existence सबसे ज़्यादा important होता है और physics जो है actually बचो यह चीज़ समझना है कि physics science की सबसे important branch है physics science की सबसे important branch है क्यों क्योंकि science का जो mean होता है that means to know जानना चीज़ों को कैसे work कर रहे है क्या process है जिस दिन आपके अंदर से जानने की इच्छा खतम हो गई आप neutral हो गई emotionally चीजों के लिए आप feel नहीं कर पा रहे हो आप sentence को feeling से नहीं जोड़ पा रहे हो बिटा उस दिन science को सीख पाना और समझ पाना आपके लिए बिल्कुल ही negligible हो जाएगा possible ही नहीं होगा science को समझ पाना तो simple सा task है science की सबसे important branch है physics जिसका मतलब होता है to know, to know का मतलब जानना, समझना, सीखना और जानने, समझने और सीखने के लिए ये सारी बाते जो दी जा रहे हैं these are the most important parts ठीक है तो बच्चो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर scopes of the physics पे बर करने चल रहे हैं यहाँ पर आपने interaction देखा, field and forces देखे, physical laws देखे, उन physical laws को जिन facts के basis पे explain करते हैं facts के supporting role models जो होते हैं और इस अभी को मिला करके जो model हम represent कर सकते हैं उस specific phenomena को दिखाने के लिए, so करने के लिए that is called the physics तो यह पूरा का पूरा आपका physics का proper manner में explanation रहा now we have to move on the scopes of the physics तो बचले को scopes of the physics को अगर आप समस्ते हो, तो scopes का मतलब होता है कि physics का कहा कहा पर किस तरीके से utilization किया रहता है तो इसे हम लोग दो तरीके से बटा divide करते हैं जो हमें इस class में पढ़ना है first part हमारे पास होता है classical physics classical physics का मतलब एक पुराना pattern जो चला आ रहा है ट्रेडिशन चला आ रहा है उन्ही ट्रेडिशन के basis पे हमने loss को पिक किया कुछ loss जो है वो 16th century के हैं कुछ loss जो है वो 14th century के हैं उन्ही ट्रेडिशनल loss को पिक करके हमने उन चीजों को explain कर दिया those are called the classical physics और बटा इसके बाद हमारे पास जो आ जाएगा वो होता है modern physics तो परहे हम classical physics की main branches पे work कर लेते हैं classical physics की first branch होती है mechanics mechanics में आपको समझना है यह क्या है actually mechanics जो होती है mechanics का मतलब होता है बच्चों कि यह सबसे पुरानी branch है physics की जो कुछ fix laws के साथ deal की जाती है कहने का मतलब हम यह कह सकते हैं कि हमारे पास जो भी specific laws होते हैं उन laws का जो study किया जाता है उनका working process है हम कह सकते हैं कि daily life में जो application है all those things are studied under the mechanics उन सभी चीजों को हम mechanics के अंदर ही पढ़ता है और यह physics की oldest branch है यह physics की oldest branch है यह पर बचो आप देख सकते हो कि आप inertia के बारे में पढ़ते हो आप momentum के बारे में पढ़ते हो आप impulse के बारे में पढ़ते हो आप forces के बारे में पढ़ते हो यह सारी चीजे जो है इन सभी के working procedure को ही वेटा हम लोग क्या बोलते हैं mechanics बोलते हैं mechanics में आपको बताया जाता है कि इसमें हम उन properties पे work करते हैं solids और fluids के जो continuously किसी particle के constituting materials के form में work कर रहे हैं कहने का मतब कुछ यह रहा बचो आपके लिए कि यह parts तो exist करेंगे ही करेंगे लेकिन यह किन में work करेंगे किसी specific object में और object क्या होगा आपका solid, liquid और gas और यह किन से बने हुए हैं particles से मिल करके बने हुए हैं किन से बने हुए हैं particles से और इनके particles के बीच में क्या होगा एक तरीके का interaction होगा क्या होगा बच्चों interaction होगा और इन interactions के business पे कुछ fix behaviors तो किये जाएंगे behaviors किये जाएंगे और उसी को हम क्या बोलता है उन्हीं की study का procedure जो होता है that is called the mechanics तो यहाँ पर आपको जो बताया जा रहा है the oldest and most basic branch of the physics in which we studied about the inertia, momentum, impulse and forces like factors और इसमें different objects के particles के interaction के basis पे generate behaviors की study की जाती है अगर हम second की बात करते है तो हमारे पास होता है heat and thermodynamics heat and thermodynamics बचो इसमें क्या होता है heat and thermodynamics में हम वर करते हैं all the phenomena which related to the temperature all the phenomena which relates to the temperature temperature से relate करने वाले किसी भी phenomena को हम उसमें representate करते हैं इसमें इसके बाद आपके पास आता है sound sound को बच्चों हम लोग acoustic भी बोलते हैं तो यहां पर हम देख सकते हैं is किसी भी specific wave के बारे में जब study करनी होती क्यों क्यों होता है वेव के region से तो किसी भी specific wave के region से अगर हमें sound की study करनी है या किसे बी इस तरीके की इस्टेश्टरी वेव हो गई प्रोग्रेसिव वेव हो गई उन सभी चीजों को किसमें स्टुडी करते हैं बचों साउंड एंड अकाउस्टिक्स में फिर इसके बाद आपके पास आता है ऑप्तिक्स आप्तिक्स का मितलब होता है लाइट से रेलेटेद हर एक फेणोमेना को इस्टुडी करना प्रॉपर मैंनल में इस्टुडी करना, इस नोन एस ऑंटिक्स इसके बाद आपके पास इसकी जो last branch होती है that is Electromagnetism Electromagnetism देखिए यहां बार electricity भी होगी, magnetism भी होगा, electromagnetism भी होगा कहने का मतलब किसी भी moving charge की study, किसी भी magnet के region से generated different parts की study को हम लोग Electromagnetism में लेकर के चलते हैं, but all these things are basically based on the initial theories, initial practical knowledge जो आज से कई सौ साल पहले दिये गए हैं, चाहे वो Aristotle के थूप्रवाइट किया गया हो, चाहे Mr. Gallerio के थूप्रवाइट किया गया हो या फिर Albert Einstein के चुप्रवाइट किया गया हो, या Huygens के चुप्रवाइट किया गया हो, या Newton के चुप्रवाइट किया गया हो तो जो भी rules ऐसे हैं, जो बहुत पुराने scientific behavior से, या किसी fix ऐसे law से belong करते हैं, जो traditional में आते हैं, तो उनको हम लोग classical physics में पढ़ते हैं तो बचो यहाँ पर यह आपकी classical physics रही, अब उसके बाद आपके पास आती है physics की डूसरी branch that is known as modern physics अब modern physics में देखिए क्या होता है, modern physics में आपको उन सभी चीजों के बारे में पढ़ना होता है, उन सभी चीजों के बारे में, जो modern concept में work कर रहे हैं, modern concept का मदलब क्या होता है बचों, तो सबसे पहले हम इस चीज को देखते हैं, modern physics modern physics तो देखिए modern physics का प्रैक्टिकल जो मतलब हुआ, वो होता है कि all the above lens and branches constitute, इन सभी को classical physics बोला जाता है, लेकिन उसके बाद, अप्रॉक्स नाइंटीन, हंड़े में, जो भी changes हुए, जो भी नए लाज आए, वो बिल्कुल tradition से हट कर रहे, उन्होंने पुराने लाज को fully break किया, उन्होंने पुराने लाज को क्या कर दिया बुरी तरीके स इसे district कर दिया और उसके बाद उन्होंने नए लाज दिये, उन नए लाज की अगर हम बात करें, तो चाहें वो आपका radio activity हो, quantum theory हो, wave mechanics हो, relativity mechanics हो, या फिर light radiation laser की बात की जाए, ये सभी आपके जो आते हैं, वो सब आपके modern physics की category में divide किये जाते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन टाइल पर x-rays हो गया, theory of relativity हो गई, wave optics हो गया, इन सभी चीजों को मिला करके, और इसके बाद के जो भी specific laws आये, उन सभी चीजों को मिला करके, हमने क्या किया, उसे modern physics का नाम दे दिया, ठीक है ना, अब यहाँ पर देखिए, यह सभी जो थे, वो पुरानी theories से काफी अलग थे, यह सभी जो थे, वो पुरानी theories से काफी अलग थे, quantum theory हो गई, इसके अलाव बचो आपके पास radio, activity का case हो गया, यह सब जो हो गए आपके, यह modern physics में आये, जिसके बैसिस पे आपने atom and nucleus के नए structures के बारे में जाना, बोर्स के concept के basis पे, जिसके basis पे आपने nuclear fusion है, nuclear fusion को जाना, इसके basis पे ही आपने computer का construction देखा, जिसी के basis पे modern theory के basis पे आपने mobiles के representation को समझ सके, इसी के basis पे chip mechanics आई, जो कि आज के time पे हम लोगों के लिए बहुत ही important है, और उसी के basis पे हमने semiconductor and devices का utilize करते हुए, कई तरीके के बहुत ही typical circuits को, बहुत ही easy manner में हमने उसको perform किया, और rocket जैसे नए electronic devices को perform किया, जिसकी help से हम first से अर्ष पे पहुच गए हैं, कहने का मतलब कुछ ये रहा कि modern physics एक ऐसी physics है, जो पुराने laws को नए form में built up करके society में लेकर के आ रही है, जिसकी help से चीजों को नया करके, कम time में, कम money में और कम space में आप चीजों को proper manner में लेकर के proceed कर पा रहे हो, अब देखिए, यहाँ पर देखते हैं, physics का relation science से क्या है, actually physics जो हमारे पास है, यह physics जो है, वो science से क्यों relate करती है, reason physics nature की study है, study of nature, को ही हम बोलते है physics, और science क्या है, science है, बचो, to know about any specific part, किसी भी चीज के बारे में जानना ही क्या है, science, और हमारी nature ही हमारा universe है, practically अगर हम कहें तो universe बहुत बड़ा है, बट हमारी surrounding हमारे nature के इर्दगिर्दी ही गूंती है, तो बटा सबसे ज़्यादा जानने के लिए हमारे पास क्या है, nature, nature ही नहीं नहीं चीजों को हम innovate करते हैं, कभी हमने यह नहीं कहा, कि हमने नहीं चीज को बनाया, actually बटा हमने बनाया नहीं है, कहीं न कहीं से वो rule already nature में exist कर रहा था, और उस specific rule का use करके हमने सिर्फ उसको perform करा करके एक नए object में ढाल दिया, तो कहाने का मतलब कि हम nature में already बनी हुई चीजों को ही खोजते हैं, और उसको खोज करके नए सिरे से उसे society में represent करते हैं, तो यहां पर बेटा, physics is most important branch of the science, because we have very extensial part of subject which have to know that related to the nature, वो nature से ही relate कर रहा है, जो हमें maximum part में जानना है, समझना है, या फिर क्या आपने आज तक कभी देखा ऐसा, यह कोई ऐसा, आप जैसे देखिये, अगर आप किसी भी चीज की बात करोगे, तो वो कुछ fix laws पर ही वर करते हैं, जैसे अगर आप किसी भी specific principle की वर करो, तो कुछ fix laws हैं बच्चों हमारे पास, वो उनहीं पर वर करते हैं, जैसे अगर हम बात करते हैं तो कुछ fix laws हमारे पास जो होते हैं वो होते हैं लाफ conservation of mass, लाफ conservation of energy, लाफ conservation of momentum, लाफ conservation of inertia and लाफ conservation of angular momentum बचो इन पाजों के अलावा कोई further और लाफ हमारे पास होता ही नहीं और जितने भी basic laws हम बनाते हैं वो इन समय से किसी ना किसी को follow जरूर करते हैं और जो इनको follow नहीं करता उस rule को specifically हम सही नहीं मानते हैं तो practically हम यह बता सकते हैं कि हमारा जो physics है यह क्या है आपके पास? यह हमारी science का सबसे important part है और सबसे ज़्यादा easy manner में हम चीजों को लेकर के यहीं से आगे बढ़ते हैं इसी की branch में हम astronomy पे वर करते हैं इसी की branch में medical science में वर करते हैं ओसेनोग्राफी में वर करते हैं यहीं पर हम seismology में वर करते हैं और इसी के basis पे हम नई नई चीजों को खोजते हैं invent नहीं करते हैं, invent तो कर रहे हैं, लेकिन उनका जो invention होता है, किसी पुरानी ला पे ही based होता है, या तो ला of conservation of energy को follow करेगा, momentum को follow करेगा, inertia को follow करेगा, angular momentum को follow करेगा, mass को follow करेगा, तो हम चीजों को invent तो कर सकते हैं but all those inventions just based on the previous basic concept कुछ पुराने basic concept पे ही वो पुरी तरीके से आपके based होते हैं अब देखिए यहाँ पर हमें समझना है कि हमारी society में जितनी भी चीजें मिली वो सभी चीजें physics के under में ही आई जैसे अगर आप 19th century, 20th century and now it is 21st century इन सभी की बात करते हैं तो इन सभी में अगर आप बात करोगे तो आप देख सकते हो कि जो भी energies हैं चाहे वो aeroplanes में utilize की जा रही हो electric powers हो या फिर आपके radio and televisions हो nuclear energies हो या entire electronic and computer devices हो इन सभी चीजों को physics के modern branch में ही रखा गया है because all these things are developed at the end of 19th century या in between the 20th century या in the beginning part of the 21st century तो इन चीजों को proper manner में हम वहीं से consider करते हैं बच्छों अब यहाँ पर देखिए आपको कुछ basic forces in nation में बताई जा रहे हैं तो अगर आप बात करते हो forces in nature की तो आपके पास overall four forces होते हैं in nature अब इन सभी को समझना और जाना ज़रूरी है अगर आप इनके increasing और decreasing order की बात करते हो तो increasing and decreasing order में आप इस चीज को समझ सकते हो कि जो भी आपके यह forces दिये जा रहे हैं वो किस basis पे settled होते हैं और इनका procedure क्या होता है एक fixed pattern में convert करने का तो सबसे पहले अगर आप देखोगे तो सबसे पहले आपके पास जो होता है वो होता है सबसे strong force आपके पास जो होता है बच्चो वो होता है strong nuclear force सबसे strong force आप लोगों के पास होता है strong nuclear force strong nuclear force के बाद आपके पास होता है electromagnetic force और फिर होता है आपके पास बच्चो gravitational force के बात के बात करने तो सबसे ज्यादा आपके पास मेट करते हैं कि इस हुर्च जो होता है यधा है टिक स्टांग दिश सब्सक्राइब नंदर इवर करेगा और जिसकी रेंज होगी 10 तू पार माइनस 15 यानि फरमी की रेंज में यह वर करेगा यह इजो वर करता है अब करसकता है और इसमें बादा कर सकता है यह बच्चों जो आपके हैu Nucleons होते हैं इन Nucleons को हम बोलते हैं Quark क्या बोलते हैं Quark इसलिय 270 हम इनको Quark, Quark Interaction Force भी बोल सकते हैं Quark, Quark Interaction Force भी बोल सकते हैं Strong Nuclear Force के बार बचलो आपके बार Second होता है Electromagnetic Force Electromagnetic Force Electromagnetic Force एक इसे चारज के मूवमेंट के रीजन से आपका यह फॉर्स जो होता है वो जेनेरेट होता है जो आपका यह होता है किसी चारज के रीजन से generate होता है और ये Nucleons के basis पर ना हो करके जिनकों लोगों ने को ग्लूकॉंस बोला था ग्लूकॉंस के basis पर ये ना हो करके photons के basis प्वद करते हैं यह photons के basis प्वद करते हैं और यह 10 पार minus two order के होते हैं इलेक्ट्रो मैगनेटिक स्ट्राग नुक्लियर force के 10 to power minus 2 order के होते हैं और ये inverse square law को follow करते हैं inverse square law को follow करने वाले होते हैं इसके बाद बच्चों आपके पास जो third आता है that is weak nuclear force weak nuclear force होता है वो आपका होता है weak nuclear force बच्चों आपका जो होता है वो 10 to power minus 9 times इस order का होता है in comparison to the nuclear forces और ये जो force होता है बच्चों वो आपका intermediate vector bosons के region से होता है यानि आप कह सकते हैं कि जो आपके nucleus के further basic particles होते हैं उनके basis पे ये वर करता है जिसको हम लोग बोलता है intermediate vector bosons intermediate vector bosons और last आपके पास होता है बच्चों gravitational force ग्रेविटेशनल फोर्स जो 10 to power minus 38 की order का होता है और ये universe में exist करने वाले हर एक body पे बर करता है और इसके साथ साथ ये भी inverse square law को फालो करता है तो inverse square law को फालो करने वाले कौन टू राउस है आपके पास एक होता है electromagnetic force एक होता है आपका gravitational force अब यहाँ पर सबसे important चीज़ बचो ये है कि strong nuclear force की comparison में electromagnetic force जो होता है वो 10 to power minus 2 order का होता है weak nuclear force 10 to power minus 9 order का होता है gravitational force 10 to power minus 38 order का होता है इसमें strongest force आपका strong nuclear force है जो 10 to power minus 15 meter की range में ही वर करेगा जिसको हम लोग फर्मी भी बोलते है कितने range में ही वर करेगा electromagnetic force moving charges के region से generate होते है यह inverse square law को फालो करते है और यह 10 to power minus 2 order के होते है in comparison to the strong nuclear force weak nuclear force आपका जो होता है वो intermediate vector drossons के basis पे वर करता है उनके exchanges के basis पे वर करता है और weak nuclear force जो होता है that is 10 to power minus 9 order in comparison to the strong nuclear force और gravitational forces बच्चो जो होते है वो 10 to power minus 38 order के आपके लिए होते हैं यहाँ पर बच्चो आपको इसके बारे में proper manner में बताया गया अब इसके बाद आपके पास कुछ fixed conservation laws होते है जैसे अभी हमने थोड़ी दिर पहले बताया था कि जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी चीज़ें कुछ fixed laws पे ही depend करेंगी जैसे आपको बताएगा law of conservation of mass, energy, linear momentum, angular momentum and charge तो यहां पर आप समझ सकते हो कि इन ही पे हमारा पूरा का पूरा surrounding based है और पूरी तरीके से इन ही पे depend कर रहा है अब इसी को invariance principle भी बोला जाता है जिसको कहते है all laws of nature remain unchanged for some particular change of the physical condition यहनि आपके पास जो यह laws दिये जा रहे है law of conservation of mass, law of conservation of energy, law of conservation of linear momentum law of conservation of angular momentum and last is law of conservation of charge बच्चो इस आर invariant laws, invariant laws क्यों बोला गया these cannot be changed, these laws are unchanged for any specific change किसी भी specific change के लिए इन laws को हम change नहीं कर सकते हैं इसलिए इन्हें क्या बोला गया है अब यहां पर बच्चो देखिए कुछ fix चीज़ें आपको बताई जा रही है जैसे आपको बताई गया कि universal interaction जो होता है वो चार parts में divide होता है पहला आपको strong nuclear force दिया गया दूसरा आपको दिया गया electromagnetic force तीसरा दिया गया weak nuclear force और उसके बाद दिया गया आपको gravitational forces तो गाईज एक छोटा सा part हम लास्ट में और बता रहे हैं कि इसके बाद आपको कुछ fix specific devices के inventors का नाम learn करना है जिसमें आपको society के सबसे बड़े physicist के बारे में जानने का मौका मिलेगा जैसे अगर हम बात करते हैं इसमें तो आपको बताया जाता है कि some great physicists and their contributions तो दिखिए आपके पास आते हैं Mr. Charles आते हैं Mr. Wiles आते हैं Robert Wiles है, Christian Huygens है, Robert Hooks है, Daniel Bernoulli है, Sir Henry Cavendis है, Lord Kelvin है, JP Doppler है, Hans Orsted है जिसको हम लोग HC Orsted भी बोलते हैं, Thomas Alva Edison Sir है, JJ Thompson है, इसी के basis पे बचो बहुत से ऐसी चीज़ें आपको मिल रही हैं निशीत तोर पे इन notes को जल्दी से जल्दी हम आपको जो है provide करने की कोशिस करेंगे although first chapter which is the physical word that has been properly completed बस आपको इसमें कुछ अच्छे inventors के बारे में जल्दी ही आपके second chapter जो actual initiation of physics होगा उस पर वर करते हुए मिलेंगे और वो chapter जो आपका होगा वो होगा units and measurements का surely guys we will meet soon on that chapter at last humble request to all of you please subscribe the channel and surely press the bell icon जिससे आपको नए वीडियो के notifications मिलते रहें okay guys be progressive, be energetic and be motivated thank you class कि अपको बारे में कर दो आपको दो दोए यार कर दो जो मिलते रहें